सो हेलो एवरीवन, मैं हूं आशीष कुमार और आप लोग देख रहे हैं Gyan Jyoti Ashish Tutorial पे। तो जैसे कि इंडियन Navy MR के प्रीवियस ईयर्स के मैंने क्वेश्चंस भी करवा दिए हैं और आप लोग को पता भी होगा कि मैंने परसों भी बोला था कि एक और वीडियो आपके बच गए हैं जो कि प्रीवियस ईयर्स के उसमें क्वेश्चंस और 30 से 40 क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो ये इंडियन Navy MR का प्रीवियस ईयर्स का लास्ट मेरा ये वीडियो है। और जैसे कि आप लोग को पता भी होगा कि मैंने बोला भी था कि 7 अप्रैल से आप लोग का न्यू बैच शाम 4 बजे से स्टार्ट हो जाएगा। जीके जीएस करंट अफेयर्स जो भी ये सारा सब्जेक्ट चलेंगे अब। और एक और चीज़ यहाँ पे क्लियर कर दो कि आप लोग क्या करना है कि चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। आज से ही आप लोग का न्यू बैच स्टार्ट होने वाला है, ये सब लोग को पता होगा, ये करीब करीब सब लोग को पता होगा। तो आप लोग चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना ताकि जो स्टडी चलेगी हम लोग को बहुत ही मज़ा आए पढ़ने में, स्टडी करने में। जि-, जितने देखिए अगर स्टडी जब होता है ना तो अगर उसमें से क्वेश्चंस नहीं निकलता है, उसमें से निष्कर्ष नहीं निकालेंगे तो मज़ा नहीं आएगा पढ़ाई में, ठीक है। तो इसलिए चैनल को शेयर कर देना। और जो भी मैंने अभी इसको प्रीवियस ईयर्स जितने भी मेरे पास ये भी क्वेश्चंस अभी है 40 क्वेश्चन, इसको मैं प्रोवाइड करवा के और शाम 4 बजे से आप लोग की न्यू क्लास दी जाएगी एमआर के लिए स्पेशल, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का जो भी है मेरा टॉपिक। तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट नंबर क्वेश्चंस में है कि आवृत्ति का एसआई मात्रक क्या होता है। तो आवृत्ति का एसआई मात्रक जो होता है हर्ट्ज होता है, ठीक है। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन 2 में है कि धारा का एसआई मात्रक क्या है। तो धारा के एसआई मात्रक होता है एम्पियर। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड में है कि क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया किस नियम पर कार्य करता है। तो ये करता है न्यूटन के थर्ड नियम पर कार्य करता है। ये भी क्वेश्चंस आपकी एमआर में पूछे गए थे। ये सारा जो भी आता है मैट्रिक लेवल से ही आता है, ऐसा कुछ बात नहीं होता कि इंटर से आता है, ट्वेल्थ से आता है, कुछ नहीं। जितना भी मैट्रिक में आप पढ़े होंगे वही सारा आएगा आपको, ठीक है। तो ये हो जाएगा क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया किस नियम पर, न्यूटन के थर्ड नियम पर। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन 4 में है कि एम्पियर सेकंड की एसआई मात्रक क्या है। एम्पियर सेकंड की एसआई मात्रक होता है चार्ज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए 5 में है कि कोणीय गति का आयाम क्या होता है। कोणीय गति का, तो कोणीय गति का आयाम जो होता है L two M T minus one इस प्रकार से होता है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे 2 ऊपर रहेगा क्योंकि टाइप करने में ऊपर नहीं हो रहा था, तो आप लोग देख लीजिएगा इस प्रकार से L two M T minus one, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 6 में है कि कैंसर के उपचार में किसका प्रयोग किया जाता है। कैंसर के उपचार में, तो कैंसर के उपचार में कोबाल्ट का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन 7 में है कि सिलिकॉन क्या है। तो सिलिकॉन एक प्रकार का रासायनिक तत्व है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं एट में कि ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय पशु क्या है? ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय पशु, एक और यहाँ पे मैं आपको क्लियर कर दूं कि देखिए मतलब कि हर जितने भी कंट्रीज है उसके राष्ट्रीय पशु, उसके मुद्रा, उसके मतलब कि राज्य राजधानी से प्रश्न, मतलब हर राज्य राजधानी जितने भी थे, ऑस्ट्रेलिया के पशु मतलब क्या होता है, तो भारत का क्या होता है, ये सब मतलब इस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जा रहे थे, ज़्यादा हार्ड नहीं पूछे जा रहे थे। मुझे पता चल गया कि किस प्रकार से क्वेश्चंस बन रहे हैं, उसी प्रकार से मैं आपको तैयारी करवाने वाला हूँ इस बार, जो आज से स्टार्ट हो जाएगा प्रिपरेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं नाइन में है कि इंडोनेशिया की राजधानी कहाँ है? तो इंडोनेशिया की जो राजधानी है जकार्ता है, ठीक है, जकार्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं टेन में है कि भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो ये है रंजन गोगोई, ठीक है, रंजन गोगोई। नेक्स्ट क्वेश्चन में इलेवन में है कि उमा शर्मा का संबंध किस लोक नृत्य से है? तो ये है कथक से है इनका। उमा शर्मा का जो संबंध है वो कथक एक नृत्य है जो कि इन्हीं से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं ट्वेल्व में कि कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो ये है नैनीताल में, जो कि उत्तराखंड में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं थर्टीन में है कि आगा खां कप किस खेल से संबंधित है? तो कप से भी प्रश्न बन रहे थे, तो उसको भी मैं हो सकता है तो मैं इस पहले वीडियो बना चुका हूँ, तो मैं इसको फिर से हो सकता है रिपीट कर सकता हूँ इसी प्रकार से टाइप करके। वो तो पहले था कि फोटो खींच के मैंने जो भी बुक था और उसको मैंने प्रोवाइड करवाया था, लेकिन अभी उसमें कुछ बदलाव मिलेंगे आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि ये हॉकी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फोर्टीन में है कि विटामिन सी किसमें पाई जाती है? तो विटामिन सी संतरे और नींबू में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फिफ्टीन में कि ना, नागालैंड की राजधानी है, ठीक है, नागालैंड की राजधानी है, तो नागालैंड की राजधानी हो जाएगा कोहिमा। उसके बाद में अगला क्वेश्चन सिक्सटीन में है कि नोबेल पुरस्कार, ठीक है, नो नोबेल पुरस्कार किस देश द्वारा दिया जाता है? तो स्विट्जरलैंड द्वारा दिया जाता है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन सेवनटीन में है कि अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति, तो अमेरिका के जो प्रथम राष्ट्रपति थे जॉर्ज वाशिंगटन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं एटीन में कि पेनिसिलिन की खोज किसने की? पेनिसिलिन की खोज किसने की? तो ये किए थे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किए थे पेनिसिलिन का खोज।
उसके बाद में अगला क्वेश्चन 19 में है कि प्रिंस ऑफ पिल पिलग्रिम्स नोवेल लिखा, किसने लिखा था? तो ये थे हिकेन तसांग ने लिखे थे, ठीक है, हिंगेन तसांग ने लिखे थे प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स। उसके बाद में अगला क्वेश्चन है 20 में कि बच्चे की हड्डियां कमजोर होती हैं सूखा रोग के कारण। ये बता दिया कि बच्चे के जो हड्डियां कमजोर होती है वो सूखा रोग के कारण होता है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन समझिएगा, कारण वह किस विटामिन के से होता है, किस विटामिन से होता है, मतलब कमी के कारण होता है। तो विटामिन तो यहाँ पे हो गया कि विटामिन डी के कारण वो होता है रोग। और यहाँ पे देखिए दो प्रश्न मिल गए कि बच्चे की हड्डियाँ कमजोर होती है, तो मान लीजिए कि पूछ दिया तो आप बता दीजिए सूखा रोग के कारण होता है, ठीक है, और कौन सी विटामिन, तो विटामिन डी के कारण, ठीक है। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन 21 में है कि बैड साउंड कैसा होता है। तो बैंड जो बैड साउंड होता है वो बीस हजार, ठीक है, कितना, बीस हजार हर्ट्ज से ज़्यादा को वो हम लोग बैड साउंड बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन 22 में है कि प्रोटॉन में क्या होता है। तो प्रोटॉन में जो होता है वो पी प्लस सबस्टोनिक पार्टी पार्टिकल होता है, जो कि ये प्रोटॉन में यही होता है पी प्लस, ठीक है। ऑप्शन में तो यहीं पे था, बच्चे बता रहे थे कि पी प्लस था, उस मतलब कि ऐसे ऐसे कुछ ऑप्शन था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 23 में है कि बैटरी का आविष्कार किसने किया। तो बैटरी का आविष्कार किया था बेंजामिन फ्रैंकलिन ने, नाम दिया था बैटरी का कि ये बैटरी है, और जो बनाया था उनका नाम था एलेक्जेंड्रो वोल्टा, ठीक है, एलेजांद्रो वोल्टा। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन 24 में है कि आईएसआरओ की स्थापना कब हुई। तो ये हुआ था 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को आईएसआरओ की स्थापना हुई। उसके बाद में अगला क्वेश्चन 25 में है कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी इकाई है। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो ये जूल की इकाई है, ये सब लोग को पता होगा, ये क्योंकि ये तो मैट्रिक में ही शुरू से ही पढ़ना है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देख लीजिए 26 नंबर, संभावित ऊर्जा किस पर निर्भर करती है। तो ये हो जाएगा, देख लीजिए यहाँ पे, एक वस्तु के वजन और जमीन से ऊपर की ऊंचाई पर निर्भर करती है संभावित ऊर्जा। क्योंकि बच्चे का कमेंट जो आ रहा है, मतलब कि बच्चे सोचेंगे कि ये इतना बड़ा तो ऑप्शन आ नहीं सकता, एमआर में आ सकता है या किसी भी एग्जाम में आ सकता है। देखिए ऐसा कुछ बात नहीं, क्योंकि कंप्यूटर में तो ऐसा तो कुछ बात नहीं कि ऑफलाइन एग्जाम में रहता तो मान लीजिए कि थोड़ा सा उसमें अगर हम टाइप करेंगे तो उसमें समय भी लगेगा और उसमें इंक भी लगेगा और पेपर भी लगेगा। तो ऑनलाइन एग्जाम में तो कंप्यूटर पर ना पेपर लगेगा और ना ही उसका इंक खत्म होने वाला है, वो तो सिर्फ टाइप करेगा और क्वेश्चंस बन गए, कितना भी बड़ा होना वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम नहीं। तो इसलिए बड़े-बड़े भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ऐसा बात नहीं है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन 27 में है कि तापमान बढ़ाने पर पदार्थ का क्या प्रभाव पड़ता है। तो वस्तु का विस्तार होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए 28 में कि एक एम्पियर बराबर मतलब कितना होता है, तो एक एम्पियर होता है कितना, six point two four into दस के पावर अठारह, मानिए कि इस प्रकार से six point two four into दस के पावर अठारह, ठीक है। उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन 29 में है कि लैंप की बत्ती में किरोसिन तेल किसके कारण ऊपर चढ़ता है, तो ये तो मैट्रिक में एकदम पढ़ना ही है, पढ़ना है, आपको पता भी होगा। तो ये पढ़ता है केशिकीय घटना के कारण, जो कि लैंप में जो बत्ती होती है वो ऊपर की तरफ जो, देखिए मान लीजिए कि एक आप गाँवों में देखे होंगे ज़्यादातर एक लैंप या दिया होता है, उसमें नीचे तेल मिट्टी का रहता है, उसके बाद ऊपर जो जलता है वो मतलब खींचता है किस कारण से, खींचता है किसकी घटना के कारण से ही वो ऊपर चढ़ता है तेल। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं थर्टी में है कि वाष्पीकरण की दर किस पर निर्भर करती है, तो ये करती है तरल की आणविक ऊर्जा पर निर्भर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं थर्टी वन में है कि विस्फोटी तारा कहलाती है, तो विस्फोटी तारा कहलाती है अभिनव तारा को ही विस्फोटी तारा कहलाती है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देख लेते हैं थर्टी टू में है कि जापान का राष्ट्रीय पशु क्या है, तो जापान का राष्ट्रीय पशु है तीतर। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी थ्री में है कि एक नाभिक में होता है, तो एक नाभिक में क्या होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फोर में है कि सिगरेट की चेतावनी में भारत का स्थान कितना है, तो भारत का स्थान जो है वो पांचवा है सिगरेट की चेतावनी में, ठीक है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन थर्टी फाइव में है कि आधे अधूरे के लेखक कौन है, आधे अधूरे के लेखक कौन है, तो ये है मोहन राकेश, जो कि आधे अधूरे के लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए थर्टी सिक्स में कि राजस्थान का प्रसिद्ध नृत्य है, तो राजस्थान का जो प्रसिद्ध नृत्य है वह है झूमर। तो इससे भी प्रश्न बन रहे थे, नृत्य से भी प्रश्न आपके एग्जाम में आ रहे थे। उसके बाद में अगला क्वेश्चन थर्टी सेवन में है कि भाखड़ा नागला बांध कौन सी नदी पर है, भाखड़ा नंगला बांध, नागल बांध, सॉरी भाखड़ा नांगल बांध कौन सी नदी पर है, तो ये है मध्य प्रदेश, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं थर्टी एट में कि नागेश्वर राव का संबंध किससे है, तो नागेश्वर राव का जो संबंध है वो है तेलुगु सिनेमा से है। नेक्स्ट क्वेश्चन से है कि थर्टी नाइन में कि रडा, रडार, रडार का पूरा नाम क्या है, यानी कि इसका फुल फॉर्म बताना था, तो रडा, रडार का जो फुल फॉर्म हो जाएगा रेडियो डिक्टेशन एंड रैंगिंग, ठीक है। ये है आपका रडार का पूरा नाम हो गया, और मैंने हिंदी में भी इसको लिख दिया हूँ ताकि बच्चे का जल्दी से समझ में आ जाए, ठीक।
उसके बाद में अगला क्वेश्चन है फोर्टी में कि मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? तो ये हुआ था 30 दिसंबर 1906 को मुस्लिम लीग की स्थापना हुई, ठीक है। तो यही कुछ अभी आप लोगों को फोर्टी क्वेश्चंस करवाना था। और ऐसा बात नहीं कि मैंने आपको सारा एमआर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए तो उसको प्रोवाइड करवा दिया, ऐसा कुछ बात नहीं है। अभी क्वेश्चंस बहुत सारा बच रहे हैं, क्योंकि जितने मेरे पास बच्चे ने कमेंट किया, जितने भी मैंने जुगाड़ किया वही प्रोवाइड करवाया। ऐसा मतलब कि नहीं कि पूरा मैंने पूरा का पूरा आपको प्रोवाइड करवा दिया, ऐसा कुछ नहीं है। क्वेश्चन अभी शायद मेरे पास भी दस पंद्रह भी हो सकते हैं, तो उसको मैं हर वीडियो में एक एक दो दो डाल के प्रोवाइड करवा दूंगा, उसको मैं बता दूंगा कि आपके एग्जाम में पूछे गए थे, ठीक है। तो यही कुछ आप लोग बताना था। और चैनल को जरूर से शेयर करना है, क्योंकि आप लोग का शाम चार बजे से भैया बैच स्टार्ट हो जाएगा। और देखिए एक और चीज़ यहाँ पे मैं इस वीडियो, ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा मैं लास्ट में समझा देता हूँ कि आपको क्या कर, देखिए अगर आप थोड़ा सा भी स्टडी कर लेंगे ना, अभी से प्रिपरेशन में लग जाएंगे, तो आपको ये रियली है कि एग्जाम तो क्लियर होना ही होना है। तो चलिए जो भी होगा हम लाइव हो सकेंगे तो कल या परसों भी आ सकते हैं, देखते हैं कब लाइव आते हैं, उसमें ये चर्चित होगा बात, कैसे प्रिपरेशन करना है कैसे नहीं करना है। तो बस यही कुछ आप लोग बताना है। तब तक के लिए bye bye, take care, all the best.